CISF से ये वैकेंसी निकल करके आ रही है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स की तरफ से। ये वैकेंसी जो है वो है कांस्टेबल ट्रेड्समैन 2022 के लिए। जो ये डेट है सबमिशन यानी कि ऑनलाइन स्टार्ट कब से होगा, तो ये 21 नवंबर 2022 से 20 दिसंबर 2022 तक ये चलेगा। और उसका ये क्लोजिंग डेट जो है एप्लीकेशन का वो 20 दिसंबर 2022 को हो जाएगा। तो बात करते हैं आगे एप्लीकेशन के बारे में। तो ये जो एप्लीकेशन करना है कैंडिडेट को, ये सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन माध्यम से करना है। मेल एंड फीमेल कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। भारतीय नागरिक इसमें आवेदन करने के पात्र होंगे। ये जो पद का नाम रहेगा वो कांस्टेबल या ट्रेड्समैन का नाम रहेगा। और इसमें जो पे स्केल वो दिया जाएगा वो पे स्केल लेवल थ्री का दिया जाएगा, जो कि इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार एक सौ के बीच में है। उसके साथ ही साथ अदर अलाउंस भी दिए जाएंगे। और यहाँ पर बात की जाए कि जो है वो आपका जो आपकी जो यहाँ पर जॉब होगी वो किस लेवल से होकर के गुजरेगी, यानी कि प्रोसेस क्या है, टोटल प्रोसेस। तो प्रोसेस के बारे में बात किया जाए तो यहाँ पर प्रोसेस जो है, the recruitment process will be consist of physical standard PST, यानी कि जो कस्टमर का ये जो टेस्ट होगा, फिजिकल टेस्ट होगा, वो पीएसटी पहले लिया जाएगा फर्स्ट में फिजिकल टेस्ट। उसके बाद है पीईटी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट लिया जाएगा। उसके बाद डॉक्यूमेंटेशन होगा, डॉक्यूमेंटेशन के बाद ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा, फिर रिटन एग्जामिनेशन ओएमआर या फिर कंप्यूटर में लिया जाएगा, यानी कि वैकल्पिक प्रश्न कंप्यूटर या और आपके आंसर शीट पर लिए जाएंगे। उसके बाद है मोड ऑफ मेडिकल एग्जामिनेशन, ये सीबीटी होने के बाद आपका मेडिकल एग्जाम लिया जाएगा। उसके बाद आगे की प्रक्रिया चालू की जाएगी। एप्लीकेशन का जो मोड है वो सिर्फ ऑनलाइन मोड ही रहेगा। रिटन एग्जाम जैसे कि ओएमआर बेस शीट पर लिया गया, जो कि पहले बता दिया गया है। और आगे जाके देखते हैं हम लोग पे स्केल जो रहेगा वो रहेगा थ्री लेवल का, जिस जो इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार सौ के बीच में रहेगा। वैकेंसी की बात अगर की जाए यहाँ पर, तो वैकेंसी जो है सेक्टर यानी कि ट्रेड वाइज कैटेगरी में अलग अलग बांटा गया है यहाँ पर। जैसे कि हम लोग देख सकते हैं name of post trade direct ESM और ग्रैंड टोटल के बारे में दिया गया है। जैसे कि यहाँ पर पोस्ट का नाम दिया गया है कांस्टेबल कुक, जिसमें से कि मेल में दो सौ सैंतालीस, फीमेल में सत्ताईस और टोटल दो सौ चौहत्तर है। बाकी ईएसएम जो कि अदर पोस्ट आते हैं अदर वैकेंसी में। कांस्टेबल कांस्टेबल कॉबलर की अगर बात की जाए तो इसमें टोटल वैकेंसी की संख्या छः बताई गई है। और कांस्टेबल बार्बर की यहाँ पर बात की जाए तो मेल और फीमेल टोटल मिलाकर के यहाँ पर एक सौ दो वैकेंसी की सीट की संख्या रखी गई है। उसी तरह कांस्टेबल वाशरमैन की अगर बात की जाए तो मेल, फीमेल और अदर पोस्ट मिला करके एक सौ अठारह रखी गई है। कांस्टेबल स्वीपर की अगर बात की जाए तो एक सौ निन्यानवे पोस्ट यहाँ पर उनके लिए रखा गया है। कांस्टेबल मेसन की अगर बात की जाए तो यहाँ पर ये बारह रखा गया है। कांस्टेबल प्लम्बर की बात की जाए तो इसमें टोटल चार सीट है। कांस्टेबल माली की अगर बात की जाए तो इसमें जो है टोटल संख्या रखी गई है सीटों की, वो है तीन रखी गई है। कांस्टेबल वेल्डर की अगर बात की जाए तो सीटों की संख्या तीन है। टोटल कुल मिलाकर के मेल के लिए छः सौ तैंतीस, फीमेल के लिए सिक्सटी नाइन, टोटल सात सौ दो और ई एस एम सत्तर के साथ ग्रैंड टोटल यानी कि टोटल वैकेंसी की संख्या सात सौ उनासी निकाली गई है। बैकलॉग वैकेंसी की अगर बात की जाए तो कोस्टल कॉबलर और कांस्टेबल बार्बर का टोटल मिलाकर सात सौ सतासी यहाँ पर पदों की संख्या रखी गई है। वैकेंसी डायरेक्ट और डायरेक्ट कैंडिडेट्स मेल के लिए यहाँ पर रखा गया है। कांस्टेबल कुक के लिए आप जैसा कि यहाँ पर देख पा रहे हैं नोटिफिकेशन में दिया गया है vacancies for direct candidate male, यानी कि जो मेल डायरेक्ट कैंडिडेट यहाँ पर वैकेंसी के लिए पात्र होंगे, ये जो अप्लाई करेंगे उन्हें यहाँ पर पोस्ट का नाम के साथ कैटेगरी जो दिया गया U R S C S T O B C total, जो कि अलग अलग सेक्टर से यहाँ पर आएंगे, उनके यहाँ पर सीटों की संख्या कुछ इस तरीके से बताई गई है। आप ये नोटिफिकेशन में जाकर के इसकी फुल देख सकते हैं। Vacancies for direct candidate female, यानी कि फीमेल कैंडिडेट जो डायरेक्ट रिक्रूट होंगे उनके लिए भी यहाँ पर वैकेंट सीटों की संख्या यहाँ पर दी गई है, आप यहाँ देख सकते हैं। साथ ही साथ एक्स सर्विसमैन के लिए भी यहाँ पर सीट जो है आरक्षित है वो यहाँ पर बताया गया है। टोटल सत्तर सीट आरक्षित है, सभी अलग अलग पोस्ट में, सभी अलग अलग पोस्ट में ये सीटों की संख्या अलग अलग यहाँ पर दर्शाई गई है। टोटल सत्तर उन्हें दिए जाएंगे। बात की जाए यहाँ पर कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन की क्या होनी चाहिए कैंडिडेट जो कि CISF tradesman के लिए अप्लाई करेंगे, उन्हें मैट्रिक मैट्रिकुलेशन लेवल किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से होना चाहिए। साथ ही साथ उन्हें अगर स्किल ट्रेड का सर्टिफिकेट अलग से प्राप्त है, जैसे कि कॉबलर के लिए, टेलर के लिए, कुक के लिए, मेसन, माली, पेंटर, प्लम्बर के लिए अगर उनके पास अतिरिक्त योग्यता का सर्टिफिकेट है तो उन्हें मान्यता दी जाएगी। एज लिमिट की बात अगर यहाँ पर की जाए तो एज लिमिट आपका रखा गया है 18 से 23 साल के बीच में, जिसकी गणना की जाएगी 1 अगस्त 2022 तक। कैंडिडेट है, कैंडिडेट वैसे कैंडिडेट जिनकी, जिनका जन्म 2 अगस्त उन्नीस सौ निन्यानवे तक और एक आठ दो हज़ार चार का पहले हुआ हो तो वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जहाँ पर एज रिलैक्सेशन की अगर बात की जाए तो एज रिलैक्सेशन आप देख सकते हैं कि अलग अलग कैटेगरी के लिए अलग अलग एज रिलैक्सेशन दिया हुआ है। ये आप फुल डिटेल्स इस वीडियो को पॉज करके या फिर नोटिफिकेशन को देख करके भी कंफर्म कर सकते हैं। फिजिकल स्टैंडर्ड के यहाँ पर बात की जाए तो मेल कैंडिडेट के लिए फिजिकल स्टैंडर्ड यानी कि हाई उनकी जो ऊंचाई रहेगी, general category S C, E W S और O B S O B C candidate के लिए वो 170 सेंटीमीटर की रहेगी। चेस्ट यानी कि छाती की चौड़ाई general candidate, O B C, S C, E W S candidate के लिए जो रखी गई है वो 80 से 85 सेंटीमीटर की होनी चाहिए। मिनिमम एक्सपेंशन पाँच सेंटीमीटर यानी कि 80 से पचासी सेंटीमीटर के बीच में उन्हें नापा जाएगा उनके सीने की चौड़ाई को, और अगर वो सीने को फुला करके नपवाते हैं तो अधिक से अधिक पाँच सेंटीमीटर होना चाहिए। फीमेल कैंडिडेट के लिए हाइट जो है ऊंचाई है वो general, S C, S T, E W S और ओ बी सी कैंडिडेट के लिए सिर्फ एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रखी गई है, यानी कि महिलाओं के लिए अधिकतम ऊंचाई की सीमा एक सौ सत्तावन रखी गई है। चेस्ट के बारे में अगर बात की जाए तो महिलाओं का चेस्ट इसमें माप नहीं किया जाता है। और रिलैक्सेशन के बारे में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया हुआ है अलग अलग कैंडिडेट के लिए अलग अलग, जैसे कि हाइट में उनका छूट हो गया या फिर चेस्ट में उनका छूट हो गया। तो आप ये नोटिफिकेशन में भी पूर, पूरा तरह पढ़ सकते हैं। वेट अगर वजन की बात की जाए तो proportional to be height and age as per medical standard, यानी कि जो आवेदक है उनकी ऊंचाई के साथ साथ वजन का भी औसत होना चाहिए। जहाँ तक आई साइट की अगर बात की जाए तो मिनिमम डिस्टेंस विजन जो है आवेदकों का वो छः बाय छः और छः बाय नौ के बीच में होना चाहिए। दोनों आंखों के बीच में छः बाय छः और छः नौ का आई साइट विजन होना चाहिए। टैटू के बारे में यहाँ पर बताया गया है कि टैटू फिक्स नहीं होनी चाहिए। टैटू के बारे में यहाँ पर कुछ बताया गया है। यहाँ पर अलग अलग सेक्टर को अलग अलग रीजन वाइज से भी बांटा गया है। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं स्टेट का नेम दिया है, नेम ऑफ रिक्रूटमेंट सेक्टर और name of application receiving centre with address. ये जो है आप नोटिफिकेशन में फुल जा करके यहाँ पर देख सकते हैं कि अलग अलग जो है स्टेट्स यानी कि राज्य के लिए कौन कौन सा सेक्टर में इसको बांटा गया है और इनका जो हेड ऑफिस है वो कहाँ पर रहेगा। ऑनलाइन मोड में अगर डॉक्यूमेंट्स अपलोड की बात की जाए तो डॉक्यूमेंट्स अपलोड में जैसे कि फोटोग्राफ यहाँ पर आ जाता है, तो फोटोग्राफ जो है वो J P E G format में होना चाहिए, वो बीस से पचास के के बीच में रहना चाहिए और उनका जो डायमेंशन है वो साढ़े तीन सेंटीमीटर चौड़ा और साढ़े चार सेंटीमीटर का ऊंचा होना चाहिए। फ़ोटो में कस्ट जो है आवेदक है वो किसी तरह की कैप यानी कि टोपी या फिर किसी तरह के चश्मे ला के नहीं रहना चाहिए। दोनों आँखों को स्पष्ट रूप से फ़ोटो में नज़र आना चाहिए और बिल्कुल ही क्लियर होना चाहिए, कलर फोटोग्राफ होना चाहिए, नहीं तो आपका आवेदन रिजेक्ट कर दिया जाएगा। सिग्नेचर के मामले में यहाँ पर जेपीजी फॉर्मेट में 10 से 20 के के बीच में रहना चाहिए, जिनमें चार सेंटीमीटर चौड़ा और दो सेंटीमीटर की ऊंचाई होनी चाहिए।
डॉक्यूमेंट्स अपलोड की अगर बात की जाए तो जो भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड अगर किया जाएगा तो उन्हें पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन या फिर इससे रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट्स हो गए। कैंडिडेट को यहाँ पर सलाह दी जाती है कि अपना जो भी एप्लीकेशन है लास्ट डेट से पहले अप्लाई कर ले, क्योंकि ऐसा देखा है कि अंतिम समय में अप्लाई करने से सर्वर प्रॉब्लम हो जाता है, जिसके कारण आवेदक सही से ऑनलाइन नहीं कर पाते, उन्हें काफ़ी परेशानी होती है। तो इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए। यहाँ पर फीस की बात की जाए एप्लीकेशन फ़ीस की, तो एप्लीकेशन फ़ीस जो है वो सौ रुपया रखा गया है। सौ रुपया रखा गया जनरल कैटेगरी के लिए, ओबीसी कैंडिडेट के लिए और महिला ओबीसी कैंडिडेट के लिए। महिलाओं के लिए एसटी, एससी और ईएसएम कैंडिडेट के लिए यहाँ पर फीस में छूट रखा गया, यानी कि महिलाओं को एससी, एसटी कैंडिडेट या फिर एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट के लिए किसी प्रकार की परीक्षा शुल्क दे नहीं होगी। परीक्षा शुल्क तो होगा आपको सिर्फ ये नेट बैंकिंग या फिर क्रेडिट डेबिट कार्ड यूपीआई के माध्यम से सिर्फ देना होगा, जो कि ऑनलाइन ही जमा होगा, किसी तरह का ऑफलाइन फ़ी पे नहीं करना है। यहाँ पर आप आ जाते हैं फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, यानी कि जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट अगर लिया जाएगा तो वो कैंडिडेट का किस प्रकार से लिया जाएगा। तो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कैंडिडेट जो कि पीएसटी टेस्ट देंगे वो मेल कैंडिडेट के लिए 1.6 किलोमीटर का रेस रखा गया है, जो उन्हें 6 मिनट 30 सेकंड के अंदर कंप्लीट करना है। साथ उसके बाद महिलाओं कैंडिडेट के लिए 800 मीटर का यहाँ पर रेस रखा गया है, जो कि उन्हें 4 मिनट के अंदर कंप्लीट करना होगा। ये जो रहेगा सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा ये रेस, ये दौड़ आपका, इसका मार्क्स जोड़े नहीं जाएंगे, आपको सिर्फ ये रेस में क्वालिफाई करना है। जैसे यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण नोट भी यहाँ पर दिया हुआ है, जैसे कि दिया कि अलग अलग ट्रेड के लिए अलग अलग टेस्ट दिया जाएगा, उनका ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा। जैसे कि कुक के लिए, कुक के लिए कौन कौन सा ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा, cooking of chapati roti, cooking of vegetable, dal sambar idli ETC, और कुकिंग ऑफ मीट फिश एक एग और खीर, यानी कि अलग अलग ट्रेड के लिए यहाँ पर अलग अलग दिया हुआ है, अलग अलग टेस्ट टेस्ट भी दिया हुआ है। आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं। इसी तरह और भी पोस्ट के लिए, जैसे कि आप देख सकते हैं बूट मेकर के लिए कौन कौन सा ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा, टेलर के लिए क्या टेस्ट लिया जाएगा, बार्बर के लिए किस तरह का ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा, वॉशरमैन के लिए किस तरह का ट्रेड टेस्ट, स्वीपर है, पेंटर है, मेसन है, प्लम्बर है, माली है, वेल्डर है, सभी के लिए अलग अलग टेस्ट लिया, ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा। तो आप नोटिफिकेशन में जाकर डिटेल से दोबारा इसको देख सकते हैं। और रिटन एग्जामिनेशन की अगर बात की जाए तो कैंडिडेट जो कि फिजिकल टेस्ट और फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट पास कर देंगे, उसके बाद ट्रेड टेस्ट जो उनका लिया जाएगा डॉक्यूमेंटेशन के बाद, तो उनके बाद उनका जो है वो आप उनका रिजल्ट बनेगा।
और जहाँ तक कि रिटन एग्जामिनेशन की बात की जाए तो जो है रिटन एग्जामिनेशन वो रहेगा ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन रहेगा, जो कि ओ एम आर सीट पर दिया जाएगा, सौ नंबर का रहेगा, दो घंटे का समय लिया जाएगा जिसमें कि सौ क्वेश्चन रहेंगे। ये जो क्वेश्चन रहेंगे इनका सिलेबस कुछ इस तरह रहेगा। जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चन आएंगे, जनरल नॉलेज रहेगा, नॉलेज ऑफ एलिमेंट्री मैथमेटिक्स से रिलेटेड रहेंगे और किसी तरह और आपका फिर जैसे कि एग्ज़ाम में होता है एक पैटर्न वगैरह का, पैटर्न वगैरह का पैटर्न से पैटर्न मिलाना, पैटर्न टूटे हुए पैटर्न को ढूंढना इत्यादि का उसमें दिया जाएगा। कैंडिडेट के नॉलेज जो कि हिंदी और इंग्लिश में है वो भी यहाँ पर जांचा जाएगा। क्वेश्चन भी बाइलिंगुअल फॉर्मेट रहेंगे, हिंदी इंग्लिश, यानी कि जो आपका क्वेश्चन रहेगा वो हिंदी इंग्लिश दोनों माध्यम में रहेंगे। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि सभी टेस्टों की जो प्रक्रिया रहेगी वो बिल्कुल इसी तरह से रहेगी। और अब यहाँ पर देखते हैं कि जो कैंडिडेट अपना आवेदक फ़ोटो जो अपलोड करेंगे वो बिल्कुल इसी तरह का होना चाहिए। यहाँ पर देख रहे हैं आप सैंपल दिया हुआ है, नोटिफिकेशन में जाकर के सैंपल को आप देख सकते हैं। बिल्कुल ऐसा ही फ़ोटो होना चाहिए, चेहरा साफ नजर आना चाहिए, दोनों कान यहाँ पर नजर आना चाहिए और बैकग्राउंड जो है वो वाइट कलर का होना चाहिए। किसी तरह का कलर ब्लर यानी कि फ़ोटो में कलर नहीं होना चाहिए, फ़ोटो कटा हुआ नहीं होना चाहिए, फ़ोटो में किसी तरह का कैंडिडेट को टोपी या कैप लगाए वगैरह नहीं होना चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि फ़ोटो इस तरह का ब्लर टाइप का नहीं होना चाहिए या फिर फ़ोटो टेढ़ा मेढ़ा नहीं होना चाहिए। यहाँ पर जो सैंपल दिया हुआ है यहाँ पर तो बिल्कुल होना नहीं चाहिए इस तरह का, देख लेना आप लोगों को। और आप लोगों को जो यहाँ पर फोटोग्राफ का सैंपल ये दिया हुआ है इसके आधार पर ही आपको अपना आवेदन फॉर्म भरना है। तो ये था CISF से ट्रेड्समैन से रिक्रूटमेंट संबंधित जानकारी मैंने आपको दे दी। और भी किसी तरह की जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं या फिर मैं अपने डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड करके भी दोबारा पढ़ सकते हैं। तो धन्यवाद।